नरेंद्र मोदी और अमित शाह एक नया कानून लेके आए हैं, हिट एंड रन नया कानून। दरअसल ये पहले तो लोकसभा में पास होता है, उसके बाद फिर जाता है राष्ट्रपति के पास, तो राष्ट्रपति भी इस कानून को हरी झंडी दे देती हैं। अभी ये लागू नहीं हुआ है, किस तारीख से लागू होगा, लेकिन लागू होने से पहले ही जैसे प्रस्ताव पास होता है तभी से ही ड्राइवरों में खलबली मच जाती है। कुछ लोग तो ये समझ रहे होंगे ये सिर्फ बस और ट्रैक ट्रक ड्राइवर जो होते हैं उन्हीं पे लागू है, लेकिन ये प्राइवेट वाहन जो हैं ये उस पर भी लागू है, यानी कि जो वाहन चलाएगा ये सब पर लागू है।
सब पर लागू है।
अब इन लोगों को ऐसा लग रहा है कि हमारे पास पैसे कम हैं तो हम दे नहीं पाएंगे, क्योंकि अगर एक्सीडेंट होता है, किसी की मौत हो जाती है, तो उसमें सीधे सीधे दस साल की सज़ा और सात लाख रुपए का जुर्माना लग जाएगा। इसलिए इन्होंने चक्का जाम कर दिया है, इसलिए घर से नहीं निकल रहे हैं। इन्हें डर है कहीं ऐसा ना हो कि इस कानून की जद में अगर हम आ गए तो हमारे पास तो इतने पैसे भी नहीं हैं।
पैसे भी नहीं है।
कितने पैसे कमाते हैं आप?
पंद्रह हज़ार रुपये मिलते हैं साहब हमें।
अच्छा।
पंद्रह हज़ार हमारी सैलरी है और और क्या नाम है जो तुम्हारा हम अपने बच्चों को पढ़ावें या अपने पेट पालें या फिर जो है इनके लिए दस दस लाख सात लाख रुपए कहाँ से लाएंगे हम?
हम्म। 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 कितने साल से ड्राइवर हैं आप?
मुझे हो गए करीब सत्रह अठारह साल हो गए।
सत्रह अठारह साल में कभी कोई ऐसा हादसा हुआ आपसे?
नहीं अभी तक तो ऐसा कोई नहीं हुआ कि कोई मरा मरा मुझ पर आज तक कोई नहीं है।
हम्म। अच्छा, तो फिर डर किस बात का जब आज तक सत्रह साल में नहीं हुआ तो?
देखो ये होनी हो, वक्त का क्या पता है।
हम्म।
और वाहन इतना रोड पे देख रहे हो तुम कितना वाहन है आप रोड पे?
हम्म।
छोटे वाहन वाले जरा सी जगह मिलते ही और तुरंत उसको बाइक को घुसाएंगे कार को घुसाएंगे हैं?
हम्म। हम्म। हम्म।
उन्हें बचा में हम या आप को बचा में या हमारे साथ जो जनता है पचास साठ सत्तर आदमी बैठे हुए हैं उन्हें बचा में।
हम्म। सरकार ये कहती है कि अगर कोई हादसा होता है तो कोई बात नहीं, आप पुलिस को इन्फॉर्मेशन दो, और जब इन्फॉर्मेशन दे दोगे तो आपकी सज़ा भी कम हो जाएगी, आप पे जुर्माना भी कम हो जाएगा।
हाँ। हम्म।
क्या
पब्लिक ही मार गिरेगी इतने में।
पब्लिक ही मार डालेगी?
ये बाइक वाले आगे आगे चल के बदतमीजी करते रहे, कार वाले आगे आगे चले, ट्रक वालों के आगे कौन लगावे? बस वालों को इतने परेशान हूँ मैं पूरे दिन में, बस वाले इतने परेशान हैं मैं कि
हम्म।
हमारे जो यात्री होते हैं ना हमारे जो साथ में बैठे रहते हैं यात्री
एक
हम्म।
वो भी हमारी सी नहीं कहते। अगर
ऐसा ये बात सही है कि जब आप गाड़ी चलाते हैं तो कोई हादसा हो गया तो और बस बस जब करीब करीब कितने लोग बैठ जाते हैं बस के अंदर? पचास साठ लोग बैठते हैं, तो पचास साठ बावन में से कोई नहीं बोलता है।
पचास साठ सत्तर आदमी बैठे हाँ कोई नहीं बोलता।
कोई नहीं बोल पाता, इतने इतने वो नहीं है बढ़िया वाले।
हमारी तरफ़ नहीं बोलता वो।
कब से जो जॉब कर रहे हैं आप?
मैं तो सर मुझे दस साल हो लिए इधर ही।
तो अभी सेविंग की बात करें तो कितने रुपए आपके पास है?
कुछ नहीं है, सब नील बटा नील है, कुछ नहीं है। घर का ही खर्चा चल चल पाता है।
तो फिर दस लाख रुपए, सात लाख रुपए कहाँ से लेके आएंगे फिर?
वही तो, तो हम हम तैयार नहीं है, हम इस पर हम बिल्कुल एग्री नहीं है।
कह रहा है कब से नहीं चला रहे हैं गाड़ी, क्या है?
गाड़ी तो मैं काफ़ी दिन से चला रहा हूँ पर बट मैंने कल नहीं चलाई थी गाड़ी। बताओ कौन दस लाख रुपए जुर्माना या सात साल की जेल कौन काटेगा?
तो भैया क्यों किसी को मारने की भी चले हो? मा, मारो मत ना किसी को।
ड्राइवर कोई नहीं ना चाहता कि उसके टायर के नीचे चींटी भी मरे।
आदमी की तो बहुत बड़ी की बात होती है।
फिर डर किस बात का है?
डर क्या, अगर देखो रोड पे चलते हैं तो देखो हादसे होते रहते हैं, हो ही जाता है। अब एक बार मुझे आठ साल हो गए।
कितने साल हो गए आपको चलाते हुए गाड़ी? आठ साल में कितने हादसे हुए आपसे?
अभी तक तो देखो नहीं हुआ, ऊपर वाले का इतना बड़ा रहम है।
तो जब अभी तक नहीं हुआ तो फिर आगे भी नहीं होना का?
अगर हो गया तो फिर क्या करेंगे, दस साल का जेल काटूंगा मैं।
ये बहुत बड़ी बात है कि आज हादसा नहीं हुआ है, लेकिन अगर हादसा हो गया, ना केवल दस साल की ज़िंदगी जाएगी बल्कि सात लाख रुपए भी जाएंगे। अब वो सात लाख रुपए हैं तो ठीक है, नहीं तो फिर सज़ा और बढ़ जाएगी। जो कानून बसों पर लागू होता है वही कानून लागू होता है छोटे वाले वाहनों पर। तो ऐसी स्थिति में अगर कोई हादसा हो जाता है, ये बात बिल्कुल सही है कि कोई किसी को जानबूझकर नहीं मारता है, लेकिन कोई अचानक से आ जाता है तो उसको बचाना भी मतलब मुश्किल हो जाता है कई बार। ऐसी स्थिति में अगर आपके साथ ये होता है तो दस साल की सज़ा और सात लाख रुपए जुर्माना।
जुर्माना।
तो क्या कहेंगे इस कानून के बारे में?
अगर लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखेंगे तो उस हिसाब से जो लोग ड्रिंक एंड ड्राइव करते हैं तो वो थोड़े उनको मतलब एक तरह से जब इस कानून के बारे में ज़्यादा अच्छे से पता चलेगा या उनके सर्कल में ऐसा होगा कि किसी को सज़ा हो गई तो उसके लिए तो वो बेनिफिशियल होगा।
हम्म। हम्म।
लेकिन एक नॉर्मल इंसान के लिए उसके पास कैश नहीं रहता और उसकी कंडीशन फाइनेंशियली इतनी अच्छी नहीं रहती, लेकिन अगर उसके साथ ये हो जाता है तो फिर उसके लिए तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाएगी।
नहीं वही ड्राइवर गाड़ी चला रहे हैं जिनके पास कुछ नहीं है। अगर कोई मालदार आदमी तो
ये बात सही है, कोई भी आम, कोई आम आदमी, कोई बड़े आदमी की बात नहीं, आम आदमी अगर उसकी जेब में पचास हज़ार रुपये भी हो ना, ये बहुत बड़ी बात है
पचास हज़ार थोड़े नहीं है, सात लाख कहाँ से देंगे? बाल करने
बहुत बड़ी
आज के इस
पढ़ा में लिखा में
बात है साहब।
दौर में।
बच्चों को पढ़ा में लिखा में ये सात लाख रुपया जोड़े।
सात लाख तो बहुत बड़ी चीज़ है पचास हज़ार भी ना होंगे।
मुझे एक बात बताइए, कभी कोई आज तक एक्सीडेंट हुआ आपसे? कभी याद हो कभी ऐसा एक्सीडेंट हुआ हो?
वो मैनपुरी हम्म।
हुआ है? मैनपुर में हुआ। तो फिर उसके बाद क्या हुआ, वहाँ से भाग गए थे, कैसे क्या?
नहीं, गाड़ी बंद बॉडी कैंटीन रहो, मैं गाड़ी लेकर वहाँ से मौके से भागी आया तो वहाँ कैमरा लखनऊ आगरा एक्सप्रेस पे, तो फिर गाड़ी लेके गए, जमानत हो गई, गाड़ी ये ले आए हम और जमानत हो गई छुट्टी।
हाँ। हाँ। अब ये कहते हैं कि तुम्हें वहाँ रुकना है, जो मर गया है या घायल है उसकी मदद करनी है। ऐसे में अगर भीड़ जुट जाएगी तो फिर क्या होगा?
तो एक बात बताओ, अगर ड्राइवर बाजी का मौके पर रुकता हो तो पब्लिक का उसे छोड़ देगी, तो पब्लिक तो मारेगी ही मारेगी उसे।
हम्म। हम्म। हम्म।
मोदी जी ने इतना कानूनी सख्त लागू करो है तो हमारे ड्राइवर के लिए भी तो कुछ सोचना चाहिए, सोचना चाहिए ना चाहिए।
हम्म। उनका ये कहना है कि अगर भीड़ मारती है तो भीड़ को कम से कम सज़ा दस साल और अधिकतम फांसी की सज़ा, इसे मॉब लिंचिंग में शामिल कर दिया है और जुर्माना भी उन पर पब्लिक, पब्लिक पर बड़ा लगेगा।
हम्म, हाँ, हाँ, हम्म, हम्म।
लेकिन बात तो है पब्लिक और ड्राइवर दोनों के आमने सामने टकराव हो जाएगा ना।
अब एक बात बताइए, हम सवारी उतार रहे हैं रोड पे, भाई साइड में लेकर सवारी तो उतारेंगे ही हम जरूर है।
हम्म। हम्म।
अब पीछे से मोटरसाइकिल वाला घुस गए, उसको क्या होएगा जी?
हम्म।
इस पे भी तो नियम होना चाहिए।
तो, तो हम्म।
हाँ तो भैया हम इस कानून पर नहीं चला पाएंगे कि छोटी गाड़ी वाले ओवरटेक भी करते हैं, पीछे से भी सटा के गाड़ी गाड़ी में पीछे से मार देते हैं।
हम्म।
तो भैया उसका पुलिस वाले पैसे ले करके और वो कर देते हैं और हमारी बड़ी गाड़ी के लिए बंद कर देते हैं और हमें तो हम इसलिए नहीं गाड़ी चला पाएँगे इस कानून को हम नहीं चला पाएँगे।
हम्म। हम्म।
ये काला कानून अपना वापस ले लो। जो पहले कानून चल रहा है वही कानून चलेगा तो हम गाड़ी वाड़ी चलाएँगे नहीं हम गाड़ी नहीं चलाएँगे।
सरकार तो पुष्पा की तरह काम करती है, वो कहती है ना कि झुकेगा नहीं साला।
अब झुकना पड़ेगा
झुकना पड़ेगा सब।
हम्म?
झुकना पड़ेगा।
झुकना पड़ेगा सर अब। हर घर में ड्राइवर है हर घर में ड्राइवर।
हर घर में दो दो तीन तीन ड्राइवर हैं। अगर हम गाड़ी चलाते हैं तो हम तो जब भी मरे और हम गाड़ी नहीं चलाते हैं तो हम तो जब भी मरे।
हम्म।
तो हम तो हमें तो मरना ही मरना है।
चचा कभी ऐसा तो नहीं कभी शराब पी के गाड़ी चलाई हो या फिर क्यों शराब पीते हैं? मतलब आप नहीं, अमूमन लो, लोग जो ड्राइवर होते हैं वो क्यों पीते हैं शराब?
नहीं नहीं अब वो ये हारे थके भाई पी लेते होंगे वैसे तो इतने आदि आदि तो कोई है नहीं।
अगर हम इतने घर से मालदार होते और लकेसरी होते तो हम इन्हें पंद्रह सोलह हज़ार में ही गाड़ी न चलाते।
हम्म।
हम भी तो बाबूजी बन के रहते, हम ऐसे सड़े बुसे कपड़ा में क्यों रहते आज के, जो हम इतने घर से मज़बूत होते तो।
हाँ।
सात लाख रुपए कौन करेगा?
हाँ।
सारी ज़िंदगी बीत जाएगी ड्राइवर के लिए।
शादी करे तो कर्जा लेकर।
इस बात में वाकई दम है कि पूरी ज़िंदगी भी एक ड्राइवर अगर सात लाख रुपए एक साथ इकट्ठा करेगा तो कभी इकट्ठा नहीं हो सकता। वैसे भी मैंने एक सर्वे में देखा था, सुना था, पढ़ा था कि पूरे भारत की आबादी लगभग 135 करोड़ के आसपास है। इसमें लगभग 100 करोड़ लोग ऐसे हैं जिनमें अगर हम आधे आधे करें, फिफ्टी फिफ्टी परसेंट करें तो बीस हज़ार रुपये पचास करोड़ लोगों ने एक साथ नहीं देखे होंगे। साथ ही पचास करोड़ लोग ऐसे हैं जिन्होंने अधिकतम एक लाख रुपए आज तक नहीं देखे होंगे। और वो लोग ये जिस जिनकी मैं बात कर रहा हूँ पचास पचास करोड़ की, वो ऐसे ही कोई ड्राइवर होगा, कोई रेहड़ी चलाने वाला होगा, कोई गरीब आदमी होगा। तो इसलिए कानून बनाने से पहले देखने की ज़रूरत है, इसको अमली जामा पहनाने से पहले कुछ और सोचने की ज़रूरत है, जिससे क्या ड्राइवर की ज़िंदगी चलते रहे, इनका पहिया भी चलता रहे और बाकी जो आम ज़िंदगी है वो भी सामान्य पटरी पर दौड़ती रहे। अगर हम पूरे भारत की बात करें तो एक्सीडेंट्स में हर साल करीब पचास हज़ार आदमी मर जाता है। ये बात टाइम्स ऑफ इंडिया की रिपोर्ट कहती है। और हिट एंड रन इसीलिए लाया गया है ताकि ये पचास हज़ार लोग जो मर जाते हैं हर साल, उनकी ज़िंदगी को बचाया जा सके। लेकिन जो कानून बनाया गया है वो ऐसा लग रहा है जैसे अमीर लोगों के लिए बनाया गया है, जबकि गाड़ी चलाते हैं गरीब आदमी। पंद्रह सोलह हज़ार रुपये सैलरी मिलती है और किसी भी ड्राइवर के पास एक साथ सात लाख रुपए इकट्ठे होंगे नहीं। या तो वो अपनी स्पीड पर ब्रेक लगाएंगे, गाड़ी अपनी धीमे चलाएंगे, या फिर अगर कोई जानबूझ के ही सामने पड़ जाता है तो फिर उनकी ज़िंदगी बिल्कुल दूभर बन जाएगी। आगे भविष्य में होना क्या है ये तो हम नहीं कह सकते, लेकिन जिस तरह से देश भर में ड्राइवरों ने चक्का जाम कर दिया है, उससे तो खैर कुछ ना कुछ सरकार को कदम उठाने की ज़रूरत है, खासकर गरीब ड्राइवरों के बारे में सोचने की ज़रूरत है।